देश नीति केवल सच्ची और पक्की खबरें।
देशनीति में दोस्तों आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ राशिद ज़हीर। एक सर्वे हुआ कि दुनिया के 10 नेताओं में सबसे बड़ा झूठा व्यक्ति कौन है। उस सर्वे पर, उस संस्थान पर मैं कोई भी आधिकारिक वर्जन नहीं दे पाऊंगा, लेकिन चल रहा है। मैंने उसका विकिपीडिया जाकर देखा, थोड़ा सा देखा तो दुनिया के हॉलीवुड में, बॉलीवुड में, नेताओं में, सब जगह वो अपना सर्वे करता। उसका नाम है the top ten dot com. आपकी स्क्रीन पर है ये the top ten dot com. इसके अंदर इन्होंने एक सर्वे किया कि top biggest liar in politics, राजनीतिक में 10 सबसे बड़े झूठे कौन हैं। भारत के दो आदमी निकले साहब। इनका इसमें हम कोई हमारे मन में ऐसा नहीं है कि हम अपने प्रधानमंत्री जी, अपने नेता के बारे में, लेकिन उसने पूरी डिटेल छापी है। सिर्फ आपको सूचनार्थ, सूचना देने के लिए मैं हाजिर आपके सामने हुआ हूं। ये लिखा है इन्होंने, पहले नंबर पर ही मोदी जी आ रहे हैं इनके अकॉर्डिंग, हम नहीं कह रहे हैं। दूसरे नंबर पे कौन आ रहे हैं साहब? ये रिचर्ड निक्सन हैं, आप जानते होंगे। और तीसरे नंबर पे Donald Trump आ गए। चौथे नंबर पे Bill Clinton आ गए साहब, जॉर्ज वॉशिंग जो जॉर्ज डब्ल्यू बुश आ गए पांचवें नंबर पर, डिक चेनी आ गए। उसके बाद आठवें नंबर पे amitshah आए। भारत की तरफ से दो लोगों ने, एडोल्फ हिटलर भी है इसके अंदर नौवें नंबर पर, व्लादिमीर पुतिन भी हैं दसवें नंबर पर। इन दो दस लोगों को ना नापा। मैं इनके बारे में कोई ऑथेंटिकेशन नहीं दे सकते, ना ही हम बता सकते, लेकिन ये खबर है, खबर के रूप में आपको बताने हाजिर हो गया। इन्होंने प्रधानमंत्री जी के कुछ उपलब्धियां या यूं कहें कि कुछ ऐसी चीज़ें जो एरर कहे जा सकते हैं उसको बताया कि narendra modi is in his in his campaign asserted. मैं आपको हिंदी में बताऊंगा, अंग्रेजी में आपके सामने मैंने इसको चस्पा कर दिया है, ठीक। अब आप देखें हिंदी का इसका इसका जो मैंने वो किया तो उसमें क्या क्या निकल कर आया। सबसे पहले लिखते ये हैं ये कि narendra modi ने अपने अभियानों में, कैंपेन जो शब्द है, इस बात पर जोर दिया कि उनके कार्यकाल से पहले यानी कि 2014 से पहले भारत वैश्विक पूरी दुनिया के अंदर हंसी का पात्र था। ऐसा बताते भी हैं, कुछ नहीं था, सांप सपेरों का देश था, ऐसा कहा भी है, बात सही है। और ये भी कह रहे थे कि भारत के बाद ये सोचता था भारतवासी के कहाँ पैदा हो गया, ऐसा सोच 2014 के बाद बदल दिया। तो इनका कहना यह है कि इनके कैंपेन में भारत जो है 2014 से पहले हंसी का पात्र था। इस दावे को व्यापक रूप से खारिज कर दिया क्योंकि भारत की हमेशा, ये टॉप 10 ने इस, इस दावे को खारिज कर दिया क्योंकि भारत की हमेशा अंतर्राष्ट्रीय मामलों में महत्वपूर्ण भूमिका रही है।
इंदिरा गांधी का वो ज़माना याद है जब यासिर अराफात यहाँ इतना नाराज़गी हो गई थी दो देशों के बीच, इंदिरा गांधी कैसे, बहुत लंबी बातें हैं, आपको क्या बताई जाएं। तो उन्होंने कहा इस दावे को व्यापक रूप से खारिज कर दिया कि क्योंकि भारत की हमेशा अंतर्राष्ट्रीय मामलों में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। उन्होंने 2022 तक पूरे भारत में 100 स्मार्ट शहर बनाने का दावा किया, जो पूरा होने से बहुत दूर है। कोई एक स्मार्ट सिटी आपको याद है? अब झूठ की बात तो है, तो इसी तरह से इन्होंने पॉइंट वाइज बताया है। एक और दावा जो भारतीय जनता को धोखे देने वाला लगा वो ये था कि निर्वाचित होने पर प्रतिवर्ष 20 मिलियन 2 करोड़ नौकरी देने को पैदा करने को उनका आश्वासन एक लक्ष्य था जो पूरा नहीं हुआ। ये तो बार बार विपक्षी नेता भी कहते हैं। उन्होंने बहुत सारे वादे किए, लेकिन उन्होंने जो वादा किया था उसका केवल एक ही अंश पूरा किया। वह नियमित रूप से पिछली सरकार की परियोजनाओं का नाम बदलते हैं और उन पर अपना दावा करने की कोशिश करते हैं। परिणाम स्वरूप देश का शुद्ध लाभ बहुत कम है। बात हकीकत भी है, जो यूपीए के दौरान की जो योजनाएं हैं, विपक्षी लोगों का आरोप है नेताओं का कि वो नाम बदल के उसी को योजना को आगे बढ़ा देते हैं। जब भी वो बोलते हैं वो हमेशा तथ्यों की जांच करनी होती है, क्योंकि वो हर भाषण में कुछ झूठ डाल देते हैं। ये एकमात्र प्रधानमंत्री भी है जिन्होंने पहले अल्पसंख्यकों के खिलाफ दंगे भड़काए और तथ्यों को विकृत करने और सबूतों को दबाने के लिए राज्य पुलिस का इस्तेमाल किया। देखिए दर्शकों, बात ऐसी है कि जो जो पॉइंट्स ये बता रहे हैं, मैं तो उसका सिर्फ हिंदी रूपांतरण कर रहा हूं आपके सामने। लिखा इसमें एक, इसको ये भी नहीं है कि इसी को माना जाएगा, ये कोई सरकारी संस्था है या वहाँ से प्रेस रिलीज जारी हो गया, किसी का अलमिया जारी हो गया, ऐसा नहीं है। होता है, एक सर्वे हुआ है। एक प्रधानमंत्री के रूप में वह नियमित रूप से पत्रकारों और विपक्षी दल के सदस्यों को झूठे आरोपों और मनगढ़ंत सबूतों पर गिरफ्तार करवाते हैं। वो अपनी lap dog lap dog media कंपनियों का इस्तेमाल फर्जी खबरें फैलाने और अपनी सरकार की गलतियों को छिपाने के लिए करता है, ये लिखा है। वाकई मीडिया ने तो कमाल कर रखा है। वो एक अभिशाप है जिसे भारत को तुरंत त्यागने की जरूरत है, हम ऐसा नहीं कह रहे हैं। उन्होंने अपने चुनाव अभियान में मुद्रास्फीति में कमी, प्रतिवर्ष 20 मिलियन नौकरियां, भ्रष्टाचार को खत्म करने का वादा किया था। दुर्भाग्य से उन्होंने चुनाव जीतने के लिए सांप्रदायिकता और उग्र राष्ट्रवाद का सहारा लिया है। उन्होंने भारत के संसाधनों और अवसरों को अपने करीबी दोस्त गौतम अडानी को सौंपकर साठ-गांठ वाले पूंजीवाद को बढ़ावा दिया। वो भारतीय इतिहास के विभिन्न पहलुओं पर अपनी इच्छा अनुसार झूठ बोलते हैं। कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं नजर नहीं आ रहा, नहीं, नहीं आ रहा है अभी जिसके बारे में मैं कुछ कह सकूं आपसे, आपके सामने ही है। उन्होंने कहा कि अलेक्जेंडर को बिहार में एक चुनावी रेल इलेक्शन था ना वो सिकंदर के बारे में कह दिया था। भारतीय राज्य में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कहा, करते हुए हराया गया था सिर्फ भीड़ को उत्साहित करने के लिए, जबकि वास्तव में अलेक्जेंडर पंजाब एक उत्तरी भारतीय राज्यों को पार ही नहीं कर सका। उन्होंने चीन द्वारा अवैध रूप से भारतीय भूमि पर कब्जा करने के बारे में झूठ बोला, इनकार किया, जो वास्तव में हुआ है। उनकी राजनीतिक पार्टी भाजपा ग्रह पृथ्वी पर सबसे बड़ी नकली समाचार फैक्ट्री चलाती है। मीडिया दिन रात उनका गुणगान करता है। बेहतर भारत के उनके झूठे झूठ ने भारत के लोकतांत्रिक, धर्मनिरपेक्ष, बहुसांस्कृतिक ताने बाने को खतरे में डाल दिया है। तकनीकी रूप से कहें तो भारत एक निर्वाचित निरंकुश शासन के अधीन है। ये कहना है साहब, हमारा कहना नहीं है। इसको जो है ट्वीट भी किया शीतल पी सिंह एक बड़े पत्रकार हैं, उन्होंने कहा दुनिया में तरह तरह के लोग हैं, असंख्याएं विविधताएं हैं, तमाम शक्ल हैं। एक वेबसाइट दुनिया के प्रमुख लोगों के बीच कौन सबसे बड़ा झूठा है, इसकी पड़ताल में आज जुटी है। नतीजे विवाद विवादास्पद ही हैं, क्योंकि बड़े लोगों के समर्थकों की बड़ी तादाद भी होती है। इस तरह पड़ताल इस तरह की पड़ताल सिर्फ तब स्वीकार करती है जब वे उसके मुआफिक हों। खैर, आप खुद बांचिए और बोझिए। बिल्कुल सही बात। हमें तो एक सर्वे नज़र आया, कितना बेहतर था कितना सही था आप जाने, आपके सामने रख दिया। कुछ भी कहना इसमें संभव नहीं है। आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ हाजिर होता हूँ। जय हिंद।